India में Cricket को यूं ही नहीं धर्म की तरह देखा जाता है। इस खेल के प्रति जुनून हर क्रिकेटर की रगों में दौड़ता है। Cricket की फील्ड पर एक बार फिर एक क्रिकेटर की ऐसी ही लगन और जज्बे ने सभी को प्रभावित किया है, जिसके बाद एक खिलाड़ी को पूरी दुनिया झुककर सलाम कर रही है। क्या है पूरी खबर, आइए इस रिपोर्ट में आपको बताते हैं। 26 मार्च को रणजी ट्रॉफी में बड़ौदा और चंडीगढ़ के बीच मुकाबला खेला जा रहा था। मैच के दूसरे दिन बड़ौदा की टीम बल्लेबाजी कर रही थी और तब बड़ौदा के टॉप ऑर्डर बल्लेबाज Vishnu Solanki बल्लेबाजी करने आए थे और आते ही मैच में शानदार बल्लेबाजी करते हुए सिर्फ 161 गेंदों पर 103 रनों की पारी खेल दी थी। लेकिन उनके इस परफॉर्मेंस से ज्यादा उन्होंने जिन परिस्थितियों में आकर ये पारी खेली है उसके चर्चे हर तरफ हो रहे हैं। दोस्तों, आपको बता दें, बड़ौदा के लिए रणजी ट्रॉफी खेलने वाले विष्णु के बेटी का निधन कुछ समय पहले ही हुआ था, जिसके बाद ये बल्लेबाज अपनी बेटी का अंतिम संस्कार करके लौटा था और वहां से लौटने के बाद ऐसी मनोस्थिति से गुजरने के बाद एक मैच में आकर इस बल्लेबाज ने शतकीय पारी खेली है। दोस्तों, हाल ही में विष्णु पिता बने थे और उनके घर में खुशियों का माहौल था। हालांकि उनके घर में ये खुशियां ज्यादा दिन तक नहीं चली और नवजात बेटी का निधन हो गया। विष्णु अंतिम संस्कार में शामिल हुए और इसके बाद सीधे मैच खेलने पहुंच गए। ये इस रणजी सीजन का उनका पहला मैच था। इस मैच में उन्होंने बेहतरीन शतकीय पारी खेली और अपनी टीम को मजबूत स्थिति में पहुंचाया और अब बड़ौदा ये मैच जीतने के बेहद करीब है। दोस्तों, आपको याद होगा कि कैसे भारतीय टीम के दिग्गज क्रिकेटर विराट कोहली के साथ भी कुछ ऐसी ही घटना घटा था, जब वो अपने दिल्ली रणजी टीम के लिए खेल रहे थे और उनकी टीम पर हार का खतरा मंडरा रहा था। तब विराट ने अपने पिता को खोने के बाद अगले दिन आकर एक बेहतरीन अर्धशतक लगाकर अपनी टीम को हार से बचाया था और फिर कोहली अपने पिता के अंतिम संस्कार में शामिल हुए थे। ऐसे में कुछ लोग सोलंकी की शतकीय पारी की कंपैरिजन विराट कोहली की उस पारी से भी कर रहे हैं। लेकिन दोस्तों, आप बड़ौदा के Vishnu Solanki के ऐसे जज्बे के ऊपर क्या कहना चाहेंगे? अपनी राय हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए और Cricket से जुड़े ऐसे ही शानदार खबरों के लिए सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को। वीडियो अच्छी हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें।